हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? तो गाइस आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं अपना नया सब्जेक्ट। भाई सबसे पहले आप सब्जेक्ट का नाम लिख लो मेरे साथ फटाफट, फिर हम स्टार्ट करेंगे सब्जेक्ट को। The subject name is management accounting. ये दैट इज 100 मार्क्स। हम पढ़ रहे हैं CMA inter group 2 and paper number 12। देखो पेपर नंबर 12 जो है ना वो सेकंड ग्रुप का आखिरी पेपर है। मैं तो बोलूँगा सीएमए इंटर का सबसे लास्ट पेपर जो है ना वो है MANAGEMENT ACCOUNTING। मैं आपको एक बात एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, जब हम आखिरी पेपर देने आते हैं ना तो आखिरी पेपर पहुँचते पहुँचते ना बहुत हिम्मत हार चुके होते हैं, थक चुके होते हैं। ऐसा लगता है बस जैसे तैसे ही पेपर निकल जाए और हमारे पेपर खत्म हो जाए। पहले पेपर में जो जोश होता ना वो आखिर में पहुँचते पहुँचते थकावट, टायर्डनेस और इतना सारा बर्डन के रूप में बदल जाता है। तो मेरी एडवाइस ये है कि सबसे ज़्यादा तैयारी आपको इस पेपर की करनी चाहिए, सो that उस दिन अगर आप प्रिपरेशन ना भी कर पाओ और बहुत ज़्यादा टायर्ड भी फील करो और ऐसा लगे कि यार बहुत थक गए यार अब तो, तब भी आप इस पेपर को कंफर्टेबली सोल्व करके आ सको। ठीक है, तो ये लास्ट पेपर है सीएमए इंटर का। ग्रुप 2 की तैयारी कर रहे हैं हम लोग और पेपर नंबर 12 पढ़ रहे हैं, management accounting, that is 100 marks. अब मैं एक बात और बताऊं, जब ओल्ड सिलेबस 2016 पढ़ते थे ना तो ये वाला पेपर नहीं था। हालांकि इसके अंदर जो चैप्टर हैं वो बड़े हद तक वहाँ पर भी थे, लेकिन बहुत सारे चैप्टर नए भी हैं, कुछ पुराने भी हैं, लेकिन अल्टीमेटली इन्होंने न्यू सिलेबस 2022 के अंदर ना एक नया, अ, चैप्टर ही, मतलब एक नया सब्जेक्ट ही, अ, डाल दिया, दैट इज MANAGEMENT ACCOUNTING। ठीक है, तो हम पढ़ रहे हैं group 2 syllabus 2022 paper number 12 MANAGEMENT ACCOUNTING। Start करने से पहले मैं आप लोगों को एक बार इसका <clears throat> सिलेबस दिखाऊंगा अपने सीएमए इंस्टीट्यूट के स्टडी मटेरियल से। Intermediate paper number 12 management accounting study note syllabus 2022। और देखो मेरे पास जो है लास्ट एडिशन है अगस्त 23 का, भाई यही हमारे पास लेटेस्ट एडिशन है, तो मैं यहाँ पे कुछ नहीं कर सकता। और मैं आगे दिखाता हूँ आपको <clears throat> paper number 2 management accounting syllabus structure. Syllabus structure देखो सर, देखो यहाँ पर ना कुछ परसेंटेज लिखी हुई है कि ये वाला चैप्टर इतने परसेंटेज की वेटेज रखता है, ये वाला चे-, चैप्टर इतने परसेंटेज की वेटेज रखता है। सबसे पहले मैं बताऊंगा ये ना एक्सपेक्टेड वेटेज है, ये लोग ना ये लिखते नहीं है, इन्हें बताना चाहिए कि ये एक्सपेक्टेड वेटेज है। आप ये मत सोचना कि इस चैप्टर में से इतने मार्क्स का आएगा ही आएगा, ये ऊपर नीचे होने में टाइम नहीं लगाते सीएमए वाले। ऐसा मानिए किसी की वेटेज पाँच परसेंट है, यानी कि ये बोलते हैं कि सौ में से पाँच नंबर कवर करेगा, तो पाँच नंबर कवर करे ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। ये भी हो सकता है कि ये सिर्फ दो नंबर का आए, ये भी हो सकता है ये सात नंबर का आ जाए। तो प्लीज़ आप वेटेज को फोकस मत करना, आप फोकस करना कंसेप्ट को। आप हर चैप्टर को अपने आप में हंड्रेड परसेंट करके चलो तो आपको वेटेज की प्रॉब्लम आएगी ही नहीं। एनीवेज, सबसे पहले introduction to management accounting five percent, it's a purely theoretical chapter. बस इस चैप्टर में आपके साथ डिस्कशन होगी कि MANAGEMENT ACCOUNTING क्या होती है, कॉस्ट अकाउंटिंग और MANAGEMENT ACCOUNTING में क्या डिफरेंस है, कॉस्ट फाइनेंशियल मैनेजमेंट में क्या डिफरेंस है, ये सब डिस्कशन चलेगी। और इस चैप्टर को ना हम पहले नंबर पे नहीं लेंगे because ये तो प्योरली थ्योरेटिकल चैप्टर है और ये कहीं ना कहीं एक बोरिंग सा बना देगा। इस चैप्टर का जो कंटेंट है ना वो हम जब भी चैप्टर्स कर रहे होंगे ना बीच बीच में थोड़े थोड़े कंटेंट को कवर करते रहेंगे। At the end of day हम देखेंगे कि हमने सब कुछ कवर कर लिया है। उसके बाद है एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग टेन परसेंट। हाँ, सेक्शन सी देखो, सेक्शन सी सबसे बड़ा है जो थर्टी परसेंट कहता है। भाई इसके अंदर लिखा हुआ है कि marginal costing, application of marginal costing in short term decision making, ये दोनों तो एक ही चैप्टर है। marginal costing और marginal costing का शॉर्ट टर्म डिसीजन मेकिंग में क्या यूज है वो वाला पॉइंट। और तीसरा है ट्रांसफर प्राइसिंग। हाँ, ये आपके लिए बिल्कुल नया है ट्रांसफर प्राइसिंग, जिसका नाम भी आपने पहले नहीं सुना है। हम डिस्कशन करेंगे इसके ऊपर क्या होता है, जब हम इसको पढ़ेंगे तो वन बाय वन करेंगे। Section D standard costing and variance analysis, standard costing and variance analysis. Sir आप बोलोगे कि marginal costing तो इंटर में भी था, स्टैंडर्ड कॉस्टिंग तो, अ, इंटर में भी था, मतलब अभी भी इंटर में है, लेकिन आप बोलोगे ग्रुप वन में भी था। हाँ, तो ग्रुप वन में भी marginal costing था, ग्रुप वन में भी स्टैंडर्ड कॉस्टिंग था, और इवन एक चैप्टर है बजटरी कंट्रोल, ये भी ग्रुप वन में था सर। लेकिन यहाँ पर ना ग्रुप वन में जो था ना उससे एक्स्ट्रा है, मतलब वो भी कवर्ड हो जाएगा ऑटोमेटिकली, और कुछ एडवांस्ड फीचर भी है जो यहाँ पर कवर होंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर थोड़ा वाइड लेवल पर है। <clears throat> उसके बाद है divisional performance measurement, that is ten percent, responsibility accounting purely theory five percent and decision theory. ये चैप्टर के नाम है, आप अभी आप इनके ऊपर फोकस मत करो, हम वन बाय वन स्टार्ट करेंगे और आप जैसे जैसे मैं पढ़ाऊंगा ना आपको वैसे वैसे देखने हैं, ठीक है ना। आप सीक्वेंस में देखना, मेरी एडवाइस यही है कि आप चैप्टर्स को सीक्वेंस में देखना। अगर आप, अ, सिलेबस को स्टार्ट करने जा रहे हो तो अगर मैं पहला चैप्टर मान लीजिए स्टैंडर्ड कॉस्टिंग करवाता हूँ तो आपने भी पहला चैप्टर स्टैंडर्ड कॉस्टिंग ही करना है। अगर मैं marginal costing करवाऊंगा तो आपने भी पहले marginal costing ही पढ़ना है, ठीक है ना। तो उसी सीक्वेंस में आप कोशिश करना तैयारी कर, स्टडी करने की जिस सीक्वेंस में मैंने पढ़ाया है, क्योंकि अगर कुछ इंटरकनेक्टिंग होगा तो मैंने उसको ध्यान में रखा हुआ है, ठीक है। हाँ जी, तो ये हमारा सिलेबस है हंड्रेड मार्क्स का।
और आज हम इसमें सबसे पहले जो स्टार्ट करने वाले ना, that is marginal costing. आपने ग्रुप वन में भी पढ़ा हुआ है और ग्रुप टू में भी पढ़ने जा रहे हैं, लेकिन यकीन मानो ग्रुप वन वाला जो है ना वो इसके आगे बहुत ही कम है। ग्रुप टू के अंदर ना ग्रुप वन से बहुत वास्ट है। हाँ, लेकिन ऑफकोर्स बेस वही रहेगा, लेकिन मैं आपको जीरो लेवल से करवाऊंगा। अब एक परसेंट आपके माइंड में आएगा सर ग्रुप वन वाला तो हमें याद ही नहीं, भाई ग्रुप वन में पता नहीं पेपर कैसे क्लियर कर लिया, पूछो मत, बस हो गया, अब तो याद भी नहीं है कुछ। तो don't worry, हम ऐसे मान के चलेंगे कि आपको नहीं आता है, हम जीरो लेवल से स्टार्ट कर रहे हैं, don't worry, बिल्कुल उसी तरीके से पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये आपका सिलेबस है हंड्रेड मार्क्स का, चैप्टर्स के नाम मैंने गिनवा दिए हैं, टोटल टेन चैप्टर आपको दिखाई दे रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। तो हम लोग स्टार्ट करेंगे यहाँ पे marginal costing का चैप्टर। और मैं बताऊँ आपकी जो बुक है ये दो चैप्टर जो ना marginal costing and application of marginal costing, ये दो चैप्टर मतलब आप लगा लो कि आप ये कितने पेजेस कवर करते हैं, एक आइडिया मतलब मैं दिखाना चाह रहा हूँ कि स्टडी मटेरियल इसको कितनी वेटेज क्यों दे रहे हैं, इसमें कंटेंट इतना ज़्यादा है कि इसकी वेटेज थर्टी मार्क्स की बनती है, including transfer pricing of course. देखो मैं आपको दिखाता हूँ इसके अंदर ये रहा marginal costing 95 से लेकर, ये 93 से है बट 95 से कंसेप्ट शुरू होता है 148 पेज तक, यानी कि 53 पेज हो गए। उसके बाद application of marginal costing in, uh, short term decision making that is 149 से लेकर 210 तक, अप्रोक्सीमेटली 60 पेज। तो ये जो है ना, ये मतलब आपके सामने है, मतलब मोटा मोटा यहाँ मान लो आप अप्रोक्सीमेटली 50 पेज, 53 है समथिंग, कोई बात नहीं, 60 पेज, 110 पेजेस का जो है ना आपके मटेरियल का पोर्शन है। अच्छा, हम लोग प्रॉपर तरीके से थ्योरी भी कवर करेंगे, हम लोग जितने भी प्रैक्टिकल क्वेश्चंस हैं वो सारे कवर करेंगे, मैक्सिमम प्रैक्टिकल क्वेश्चन करेंगे, इतने करेंगे कि आपको कोई भी बुक पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, पेपर उससे बाहर नहीं आएगा। इवन हम लोग अपनी क्लासेस में ना साथ साथ एमसीक्यूज भी करेंगे, जैसे कि अभी करंट पैटर्न यही चल रहा है एग्जाम का कि, अ, एमसीक्यूज भी आते हैं, अच्छे खासे मार्क्स के आते हैं, तो वो भी हम इसके अंदर साथ में कवर करके ही चलेंगे, ठीक है। तो चलो फिर आज हम अपना पहला चैप्टर स्टार्ट करते हैं, marginal costing. लेकिन marginal costing स्टार्ट करने से पहले कुछ मैं आपको लिखवाना चाहूँगा और कुछ बताना चाहूँगा इसके अंदर। आ जाओ फटाफट, और आप लोग भी लिखना। देखो मैं तीन चैप्टर के नाम लिखूंगा और तीन चैप्टर के नाम स्पेशल क्यों है वो भी सुनना। सबसे पहले चैप्टर का नाम है जी marginal costing, ठीक है, marginal costing. दूसरे चैप्टर का नाम है जी स्टैंडर्ड कॉस्टिंग। तीसरे चैप्टर का नाम है जी budgetary control. These three chapter helps in decision making. These three chapter helps in decision making. इन तीन चैप्टर को हम एक और नाम लेते हैं, technique of costing. Technique of costing.
सर अगर आपको CMA इंटर ग्रुप वन की कॉस्ट थोड़ी बहुत भी याद है तो मैं कुछ याद दिलवाना चाहूँगा आपको, ठीक है ना, कुछ याद दिलवाना चाहूँगा। अगर नहीं याद तो भी कोई बात नहीं, अभी याद आ जाएगा मेरे साथ साथ। कुछ बातें मैं आपको बताना चाहूँगा। आपको पता है जब हम कॉस्ट अकाउंटिंग पढ़ते हैं तो हमारा मेन ऑब्जेक्टिव क्या था? सर मेन ऑब्जेक्टिव था हमारा वहाँ पर कॉस्ट को कंट्रोल करना, कॉस्ट को कंट्रोल करना। पर क्या आप जानते हैं कॉस्ट को कंट्रोल करने का पहला स्टेप होता है कॉस्ट को कैलकुलेट करना। पहले हम कॉस्ट को कैलकुलेट करेंगे, पहले हम कॉस्ट को कैलकुलेट करेंगे। एक सेकंड, एक सेकंड बस। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, वो थोड़ा चार्जिंग हट गई थी इसकी, लेकिन ठीक हो गया। हाँ जी, पहले हम, हमारा पर्पस था कॉस्ट कैलकुलेट करना। कॉस्ट कैलकुलेट करने के बाद उसको कंट्रोल करना, यानी कि कॉस्ट का रिडक्शन करना। जब आप इन तीन चैप्टर को पढ़ते हो ना, marginal costing, standard costing, budgetary control, तो आपका पर्पस कॉस्ट कंट्रोल करना नहीं है, सॉरी कॉस्ट को कैलकुलेट करना नहीं है। यहाँ पर हमें कोई मटेरियल की कॉस्ट कितनी आएगी ये कैलकुलेट नहीं करना, या लेबर की कॉस्ट हमें क्या पड़ेगी ये कैलकुलेट नहीं करना, या हमारे ओवरहेड टोटल कितने बन गए ये कैलकुलेट नहीं करना, बल्कि यहाँ पर ये चैप्टर हमारी हेल्प करते हैं डिसीजन मेकिंग में। कोई प्रोडक्ट हमें बाय करना चाहिए या कोई प्रोडक्ट हमें, अ, बनाना चाहिए, मेक और बाय, ये हेल्प करेगा। हमें अपना प्रोडक्ट जो है, हमें कोई, अ, कोई रेंट, रेंटिंग करना चाहिए या ओन करना चाहिए, ये सारे कामों में हेल्प करता है marginal costing. जब आप marginal costing को पढ़ेंगे ना तो आप इस माइंड सेटअप के साथ पढ़ना कि यहाँ पर आपका पर्पस कॉस्ट कैलकुलेट करना नहीं है, यहाँ पर आपका बेसिक पर्पस जो है ना वो टेक्निक ऑफ कॉस्टिंग को यूज करके, marginal costing का मतलब टेक्निक ऑफ कॉस्टिंग को यूज करके हेल्पफुल इन डिसीजन मेकिंग है, मतलब डिसीजन मेकिंग में हेल्पफुल कैसे होगा ये आपको पता करना है। Is it clear? हाँ जी, तो स्टार्ट करते हैं इसको। अब हम इसमें से सबसे पहला चैप्टर जो स्टार्ट करेंगे ना, that is marginal costing. साथ साथ लिखते रहना मेरे, आपको भी क्लियर रहेगा। Marginal costing, देखो थोड़ी सी बातें मैं बताना चाहूँगा आपको। आपको पता है जो हमारी कॉस्टिंग है, अच्छा एक बात आपको लगा सर आप कॉस्टिंग बोल रहे हो, हम तो MANAGEMENT ACCOUNTING पढ़ रहे हैं, जो चैप्टर हम पढ़ रहे हैं ना वो MANAGEMENT ACCOUNTING और कॉस्टिंग दोनों पर्पज़ के लिए सेम है। इसलिए अगर मैं कॉस्टिंग वर्ड यूज़ करूँ या MANAGEMENT ACCOUNTING word use करूँ, दोनों के लिए सेम पर्पज़ है। आप marginal costing को माइंड में रखो, MANAGEMENT ACCOUNTING अपने आप इसके अंदर कवर अप होना शुरू हो जाएगा। हाँ जी, आपको पता है जब हम कॉस्ट अकाउंटिंग पढ़ते हैं तो वहाँ पर हम दो तरह की इंडस्ट्री में डील करते हैं, दो तरह की इंडस्ट्री में डील करते हैं। एक हम डील करते हैं, अ, प्रोडक्ट इंडस्ट्री में कि जो मैन-, मैन्युफैक्चरर है वो बना रहा है, प्रोडक्ट बना रहा है, और एक हम करते हैं सर्विस इंडस्ट्री में, यानी कि सर्विस प्रोवाइड करने की इंडस्ट्री में, ठीक है ना। marginal costing का जो यूज़ है ना वो दोनों में है, मतलब प्रोडक्ट इंडस्ट्री में भी marginal costing का यूज़ आएगा, marginal costing का यूज़ आएगा, और सर्विस इंडस्ट्री में भी marginal costing का यूज़ आएगा। कैसे आएगा वो सब मैं आपको धीरे धीरे बताता रहूँगा, आप एक बार साथ साथ पढ़ते रहो, ठीक है। एक और बात, दो तरह की ऑर्गेनाइजेशन होती है जिसके अंदर हम काम करते हैं। दो तरह की ऑर्गेनाइजेशन है जिसके अंदर हम काम करते हैं। एक होती है ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन, ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन, और एक होता है मैन्युफैक्चरिंग ऑर्गेनाइजेशन, मैन्युफैक्चरिंग ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। तो मैन्युफैक्चरिंग ऑर्गेनाइजेशन में ना मेन यूज होता है हमारी कॉस्ट अकाउंटिंग का या MANAGEMENT ACCOUNTING का। ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन में भी होता है बट बहुत ही लिमिटेड यूज होता है, लेकिन, अ, मैन्युफैक्चरिंग ऑर्गेनाइजेशन के अंदर इसका मेन यूज रहता है। तो यहाँ पर हमारा मेन रहेगा marginal costing का, ठीक है। हाँ जी, चलिए अब हम बात करते हैं marginal costing क्या होती है। लेकिन marginal costing से पहले मैं लिखना चाहूंगा मार्जिनल कॉस्ट क्या होती है। मार्जिनल कॉस्ट, हाँ जी, now my question, what is marginal cost? बताओ भाई, तुम लोग बताओ मार्जिनल कॉस्ट क्या होती है। हाँ जी बोलो बोलो, मार्जिनल कॉस्ट क्या होती है? अच्छा सुना आपने कभी वर्ड ये? मेरे ख्याल में ना एक, अ, सब्जेक्ट था इकोनॉमिक्स, वहां पर एक वर्ड था मार्जिनल कॉस्ट, याद आया कुछ कुछ? मार्जिनल कॉस्ट इकोनॉमिक्स में आता है। मार्जिनल कॉस्ट क्या होती है अभी लिखवाता हूं, आप एक बार आप लिख लो। Marginal cost is the cost for, marginal cost is the cost for producing one extra unit of output. Marginal cost is the cost for producing one extra unit of output. देखो थोड़ा समझाने की कोशिश करूंगा। मान लीजिए एक फैक्ट्री है, यहाँ पर आप ऑलरेडी यूनिट्स प्रोड्यूस करे जा रहे हैं, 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 ठीक है ना। तो इनकी कुछ कॉस्ट आ रही होगी, इनकी कुछ कॉस्ट आ रही होगी। अब आपने एक यूनिट एक्स्ट्रा प्रोड्यूस करना है, एक्स्ट्रा यूनिट, ये आप एक्स्ट्रा यूनिट प्रोड्यूस कर रहे हैं तो इसकी कॉस्ट आएगी। इसकी जो एक्स्ट्रा कॉस्ट आएगी ना, extra cost, that extra cost is known as marginal costing. Extra cost is known as marginal costing या marginal cost. Extra cost is known as marginal cost. मैं समझाऊँगा, अभी ध्यान सुनते हैं ना, अभी दो मिनट में समझ में आएगा। <clears throat> पहले कुछ लिख लो। Marginal cost is also known as variable cost. Marginal cost is also known as variable cost. Marginal cost is also known as variable cost. Student कहता है जी आपने कहा था marginal cost is the cost for producing one extra unit of output, तो आपने ये तो नहीं कहा कि marginal cost is the variable cost for producing one unit of output, पर मैंने ये भी तो नहीं कहा कि marginal cost is the total cost for producing one extra, uh, producing for one extra unit of output. मैंने तो कॉस्ट लिखा है, क्या पता यहाँ पर इस कॉस्ट का मतलब वेरिएबल कॉस्ट ही हो। अभी हम बात करते हैं, देखो आपने फैक्ट्री में ये प्रोडक्ट बना रहे हो, आप बताओ जब आप फैक्ट्री में ये प्रोडक्ट बना रहे होगे तो आपकी दो तरह की कॉस्ट लग सकती है, राइट। एक कौन सी लग सकती है? वेरिएबल कॉस्ट, साथ में कौन सी लगी हुई होगी बोलो फटाफट? Fix cost. तुम बोल सकते हो भाई, थोड़ा थोड़ा साथ में बोल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, नो प्रॉब्लम। क्लास के अंदर आप, आप बात कर सकते हो, नहीं नहीं रियल में बोल सकते हो, मैं साथ में बोलता हूँ तो, अ, सही रहेगा। हाँ जी, तो आप जब कोई यूनिट्स प्रोड्यूस करो तो कौन कौन सी कॉस्ट लग चुकी है? वेरिएबल cost और फिक्स cost दोनों लग चुकी हैं।
Variable cost and fixed cost
मैं क्वेश्चन पूछूँगा, जब आप एक एक्स्ट्रा यूनिट बनाओगे, जब आप एक एक्स्ट्रा यूनिट बनाओगे, जब ये कॉस्ट आपकी लगेगी इस यूनिट को बनाने के लिए, तो क्या इसमें फिक्स कॉस्ट दोबारा लगेगी या वही वाली लग चुकी है वही रहेगी?
जितनी लग चुकी है।
भाई फैक्ट्री में आप यूनिट बना रहे हो, आपने फिक्स कॉस्ट तो लगा दी ना। मैं एक एग्जांपल लेता हूं, फैक्ट्री में फिक्स कॉस्ट का मतलब रेंट होता है। क्या एक एक्स्ट्रा कॉस्ट यूनिट बनाने के लिए आपको रेंट एक्स्ट्रा देना पड़ेगा या उसी में चलेगा?
नहीं।
उसी में चलेगा। तो इसका मतलब यहां पर फिक्स कॉस्ट तो आपकी कुछ भी नहीं आएगी, एम आई राइट? तो सिर्फ कौन सी कॉस्ट आएगी?
हम्म। वेरिएबल।
Variable cost. मैं यही कहना चाह रहा हूं कि marginal cost is also known as variable cost, marginal cost is also known as variable cost, क्योंकि जब हम एक एक्स्ट्रा यूनिट बनाएँगे ना तो हम फिक्स्ड कॉस्ट को दोबारा इनकर नहीं करेंगे, वो तो ऑलरेडी हो चुकी है। लेकिन वेरिएबल कॉस्ट तो, अब क्वेश्चन आता है सर वेरिएबल कॉस्ट क्या होती है? भाई ये वाली बात मत पूछो यार, वेरिएबल कॉस्ट क्या होती है ये मत पूछो यार, ये तो सीएमए इंटर ग्रुप वन में आपने पढ़ के, सर ऐसे मत बोलो, आपने कहा था कि हम शुरू से पढ़ाएँगे, अब ऐसे मत करो, आप बताओ वेरिएबल कॉस्ट। अच्छा वेरिएबल कॉस्ट का मतलब वो कॉस्ट जो हमारे प्रोडक्शन से प्रोडक्शन से डायरेक्टली, क्या बोला मैंने word, directly and and and, सिर्फ डायरेक्टली नहीं, डायरेक्टली नहीं, सिर्फ डायरेक्टली नहीं।
directly
वेरिएबल कॉस्ट क्या होती है? जो प्रोडक्शन के साथ कनेक्टेड है, बोलो, जो प्रोडक्शन के साथ कनेक्टेड है directly and in the same proportion, directly and in the same proportion.
जो प्रोडक्शन के साथ कनेक्टेड है in the same
अगर आप एक यूनिट बनाते हो और आपकी कॉस्ट एक रुपये आती है तो दो यूनिट बनाने पे दो ही आएगी, डेढ़ या ढाई नहीं आएगी। अगर डेढ़ या ढाई आई तो फिर सेमी वेरिएबल वाला कंसेप्ट आ जाएगा। अगर, अगर एक यूनिट बनाते हो तो एक कॉस्ट आती है, दूसरा बनाते हो तो एग्जैक्टली उतनी ही और आती है, तीसरा फिर एग्जैक्ट, तो हम बोलते हैं that is variable cost. Variable cost का मतलब होता है वो कॉस्ट जो हमारे प्रोडक्शन के साथ डायरेक्टली भी है और सेम प्रोपोर्शन में कनेक्टेड है, सेम प्रोपोर्शन से इंक्रीज डिक्रीज हो रही है, उसे हम कहते हैं वेरिएबल कॉस्ट। तो भाई जब आप एक्स्ट्रा यूनिट बनाओगे तो कम से कम वो वाली तो लगेगी ना जो हर एक्स्ट्रा यूनिट बनाने पे लगती है। फिक्स नहीं लगेगी तो नहीं लगेगी, लेकिन वेरिएबल तो लगेगी ना। That is why variable cost is also known as marginal cost, या फिर marginal cost is also known as variable cost. हाँ जी, प्लीज टेल मी। हाँ, अब बताओ मार्जिनल कॉस्ट क्लियर हुआ नहीं हुआ, क्या होता है? ठीक है, मार्जिनल कॉस्ट क्लियर हो गया। अब थोड़ा सा हम इसके अंदर आगे बढ़ेंगे। अब मैं एक बात बोलूं, अब एक काम करता हूं, थोड़ा सा मैं कहता हूं पांच सात मिनट लगा लेता हूं, थोड़ा सा मैं डिस्कशन कर लेता हूं कि, अ, वेरिएबल कॉस्ट क्या होती है, फिक्स कॉस्ट क्या होती है और सेमी वेरिएबल क्या होती है। अच्छा एक बात बताओ, तुम मुझे ये बताओ कि जब हम इस चैप्टर को पढ़ेंगे तो हमें वेरिएबल और फिक्स को अलग-अलग करना पड़ेगा नहीं पड़ेगा?
पड़ेगा।
पड़ेगा, because हमें मार्जिनल कॉस्ट में सिर्फ कौन सी कॉस्ट कंसीडर करनी है, वेरिएबल, फिक्स तो करनी नहीं है।
वेरिएबल
तो हमें इसमें पढ़ते वक्त वेरिएबल को कंसीडर करना पड़ेगा, अलग करना पड़ेगा। ठीक है, अगर वेरिएबल अलग से दिए तो, तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मान लो कोई ऐसी कॉस्ट है जो सेमी वेरिएबल है जिसमें फिक्स भी इन्वॉल्व है, वेरिएबल भी इन्वॉल्व है, फिर तो हमें फिक्स और वेरिएबल को क्या करना पड़ेगा, अलग-अलग करना पड़ेगा। तो मैं थोड़ा सा एक काम करता हूँ, थोड़ा सा टाइम लगाता हूँ आपके साथ पाँच दस मिनट, और मैं आपको बता देता हूँ कि वेरिएबल कौन सी होती है, फिक्स्ड कौन सी होती है, और वेरिएबल और फिक्स अलग-अलग कैसे होगी अगर वो कंबाइंड जुड़ी हुई है तो। ठीक है, आप एक काम करो, मेरे साथ साथ लिखते जाओ, मजा आएगा आपको साथ साथ में। सबसे पहली कॉस्ट हम पढ़ेंगे, what is variable cost, what is variable cost. देखो वेरिएबल कॉस्ट को अब आप ये भी कह सकते हो कि जो एक्स्ट्रा यूनिट प्रोड्यूस करने पे लगी, क्योंकि आपको पता है वो तो मार्जिनल होती है, और ये भी पता है वही, उसी को हम क्या बोलते हैं, वेरिएबल बोलते हैं। तो एक्स्ट्रा यूनिट को जो प्रोड्यूस करने पे लगी वही वेरिएबल है, ठीक है ना। बट इसमें आपने एक फीचर और ऐड कर दिया कि जो एक्स्ट्रा यूनिट को प्रोड्यूस करने पे लगी है लेकिन सेम प्रोपोर्शन और directly connected and same proportion में लगी है, वो वेरिएबल है।
प्रोपोर्शन
जैसे लो, मैं एक काम करता हूँ, ऐसे लेता हूँ, आपने प्रोड्यूस किया, आपने प्रोड्यूस किया वन यूनिट, और आपकी जो कॉस्ट आई वो आई तीन रुपए, रुपीज थ्री। चलो मैं देखना चाहता हूं आप कितना इंटेलिजेंटली इसको सही बताते हो। अगर मैं टेन यूनिट प्रोड्यूस करूंगा तो मेरी कॉस्ट कितनी आएगी? अगर मैं वेरिएबल कॉस्ट की बात कर रहा हूं तो थर्टी आएगी। वेरी गुड, कैसे पता लगा sir? Directly proportionate, directly connected and in the same proportion. एक का तीन तो फिर दस का तीस ही होगा, ठीक है ना। अच्छा, अगर मैं सौ यूनिट प्रोड्यूस करूं तो कितनी आएगी सर? फिर तीन सौ आएगी। इसमें कोई सर सीधी बात है, आप एक एक यूनिट बढ़ाते जाओ या कम करते जाओ, हम उसी रेशो में ही कॉस्ट को इंक्रीज और डिक्रीज करेंगे। That is a variable cost. अच्छा एक बात बताओ, ये जो कॉस्ट है, ये जो कॉस्ट आप लिख रहे हो तीन रुपये, तीस रुपये, तीन सौ रुपये, ये तो अलग अलग है ना, कभी तीन है, कभी तीस है, कभी तीन सौ है, तो वेरिएबल कैसे पता लगा वेरिएबल है? सर वेरिएबल कॉस्ट को जानने का एक बेस्ट तरीका होता है, वो कॉस्ट जो पर यूनिट, पर यूनिट क्या रहती है, सेम रहती है ना, that is known as variable cost. Sir मतलब सर एक यूनिट बनाने पे कितनी लग रही है?
एक रुपये
एक यूनिट इस क्वेश्चन में एक यूनिट बनाने पे कितनी लग रही है?
तीन रुपये
तीन रुपए। तो दस पे कितनी लगी? तीस।
तीस रुपये
तो दस पे तीस का मतलब भी तो एक पर तीन ही हुई। अगर दस रुपए, अगर दस यूनिट बनाने में तीस लगती है तो यहां पर भी तो वन यूनिट की कितनी बनी? वन यूनिट का तीन रुपए तो बना। अगर सौ में तीन सौ है तो भी तो एक यूनिट पर कितना लगा? तीन रुपए ही तो बना। इसका मतलब वो कॉस्ट जो पर यूनिट सेम होती है उसे वेरिएबल कहते हैं। स्टूडेंट कहता है जी आज तक तो हमने ये सुना था कि वेरिएबल जो वो होती है जो प्रोडक्शन के साथ साथ बढ़ती रहती है, जो प्रोडक्शन के साथ बढ़ती है या प्रोडक्शन घटती है। आप तो कह रहे हो सेम है, अरे मैं बोल रहा हूँ पर यूनिट सेम है, टोटल में तो बढ़ रही है। टोटल में तो देखो ये, ये कॉस्ट आपकी टोटल कॉस्ट है, मान लो ये टोटल कॉस्ट है, तो एक पे तीन लग रही है, दस पे तीस लग रही है, अब दस पे तो बढ़ गई, दस यूनिट बनाने में तो तीस हो गई, सौ यूनिट बनाने में तीन सौ हो गई, तो ऐसे तो वेरी कर बढ़ रही है ना, वेरी करना, वेरी कर रही है, लेकिन पर यूनिट क्या है? पर यूनिट सेम। तो वेरिएबल कॉस्ट का बेस्ट डेफिनेशन है जो पर यूनिट क्या होती है, सेम होती है। ठीक है, क्लियर हो गया पॉइंट ये वाला। अब मैं बात करता हूं फिक्स कॉस्ट की। फिक्स्ड कॉस्ट की थोड़ा सा मैं इसको ना इस तरीके से करवा रहा हूं कि इस चैप्टर में आपको हेल्प मिल जाए, ठीक है। इसको बहुत डिटेल वर्जन में हम लोग फिर वो आ, पेपर नंबर एट है ना, एट, एट ग्रुप वन में वहां डिस्कशन करते हैं, बट यहां पर भी आपको समझ में आएगा। सर देखो फिक्स्ड कॉस्ट की अगर मैं एग्जांपल लिखूं पहले, इसकी सबसे बेस्ट एग्जांपल है रेंट। हालांकि और बड़ी सारी फिक्स कॉस्ट होती है, लेकिन इसकी बेस्ट एग्जांपल है रेंट। फैक्ट्री का रेंट फिक्स है सर, फैक्ट्री का रेंट फिक्स है, आप कितने भी यूनिट प्रोड्यूस करो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अच्छा ये बताओ, अगर आपने प्रोड्यूस किए मान लीजिए वन यूनिट और आपका फैक्ट्री का जो रेंट है, यानी कि टोटल कॉस्ट है, ये आपका फैक्ट्री का रेंट है, टोटल कॉस्ट जो है ना वो आपकी फैक्ट्री का रेंट है, मान लीजिए वो पाँच हज़ार है। अब आप मुझे बताओ अगर आप दो यूनिट प्रोड्यूस करोगे तो भी फैक्ट्री का रेंट कितना रहेगा?
पाँच हज़ार
पाँच हज़ार रहेगा। और अगर आप सौ यूनिट प्रोड्यूस करोगे तो भी कितना रहेगा? पाँच हज़ार रहेगा। सर तो टोटल कॉस्ट सेम है, क्या इसमें पर यूनिट भी सेम रहेगी या चेंज हो जाएगी?
चेंज होगी।
पर यूनिट सेम चेंज हो जाएगी। देखो इसमें एक यूनिट बनाने का खर्चा कितना आता है, 5000, लेकिन सिर्फ दो यूनिट के हिसाब से निकालें तो पर यूनिट कितना आ रहा है, 2500 रुपए। और 100 यूनिट के हिसाब से निकालें तो पर यूनिट कितना आ रहा है, 50 रुपए। तो पर यूनिट चेंज हो रही है, लेकिन टोटल में क्या है, बोलो फटाफट, टोटल में क्या है? टोटल में सेम है। तो मैं बोलूंगा फिक्स कॉस्ट को आपने ऐसे याद करना है, जो टोटल में सेम होती है ना, that is fixed cost. Fixed cost मतलब which is same in total, total में जो टोटल में सेम है, टोटल में सेम है, that is known as fixed cost. जो टोटल में सेम है that is known as fixed cost. तो लो जी, मैंने आपको वेरिएबल कॉस्ट बता दिया, मैंने आपको फिक्स कॉस्ट बता दिया। वेरिएबल कॉस्ट वो होती है जो पर यूनिट सेम होती है, फिक्स कॉस्ट वो होती है जो टोटल में सेम होती है। अच्छा बताओ <clears throat> एक बार मुझे याद करवाओ आप लोग, मैं बार बार पूछता रहूंगा आपसे ना, तो कंफर्टेबल रहोगे आप भी मैं भी। ये बताओ मुझे यार, marginal costing का चैप्टर हम पढ़ रहे हैं, marginal costing के चैप्टर में, marginal costing के चैप्टर में इन दोनों में से कौन सी कॉस्ट हमारे काम आएगी? वेरी गुड, इन दोनों में कौन सी आएगी? वेरिएबल कॉस्ट। बिल्कुल सही बात है, वेरिएबल। पर मैं एक बात बताऊं, marginal costing के चैप्टर में एक कंसेप्ट आएगा, ग्रुप वन में कुछ टीचर पढ़ाते हैं, कुछ नहीं भी पढ़ाते वो वाला कंसेप्ट, हालांकि मैंने पढ़ाया था बट कई लोग नहीं भी पढ़ाते क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट ग्रुप वन के लिए नहीं है, ग्रुप टू के लिए है। Marginal costing versus absorption costing. एक एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग नाम की चीज होती है, अभी इस चैप्टर में आप सीखोगे वो क्या होती है, बहुत डिटेल में करेंगे। तो वहां पर हमें ना marginal costing versus absorption costing, जब हम एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग पढ़ेंगे ना marginal costing के साथ, तो वहां पर हमें वेरिएबल भी काम आती है और फिक्स्ड भी काम आती है। हाँ, लेकिन बिल्कुल सही बात है, अगर हम सिर्फ marginal costing की बात करें तो फिर हमें सिर्फ कौन सी काम आती है, वेरिएबल काम आती है। भाई please tell me the point is clear और not clear, any doubt, any question please ask. I hope this one is clear. Okay, अब हम पढ़ेंगे सेमी वेरिएबल कॉस्ट, लेकिन सेमी वेरिएबल कॉस्ट करवाने से पहले मैं एक एग्जांपल लूंगा और आप मुझे इस एग्जांपल का आंसर दो कि क्या आंसर है, ठीक है ना। मान लीजिए सेमी वेरिएबल कॉस्ट थोड़ी, थोड़ी देर में रुक के करेंगे, पहले आप मुझे इस क्वेश्चन का आंसर दो। एग्जाम्पल, मान लो मैं प्रोड्यूस करता हूं 50 यूनिट और मेरी टोटल कॉस्ट आती है 5000, ठीक है। मैं यूनिट प्रोड्यूस करता हूं 55 यूनिट, हम्म, और मेरी टोटल कॉस्ट आती है 5500 रुपये। 5500 रुपये लिख लो, लिख लो, लिख लो क्वेश्चन साथ साथ लिख लो यार, ये क्वेश्चन लिख लो साथ में। और मुझे बताओ ये फिक्स है, वेरिएबल है या सेमी वेरिएबल है, ये बताना आपने। मैं एक मिनट में आ रहा हूं, आप प्लीज बताओ फटाफट देख के बताओ क्या आंसर आएगा।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, बोलो कौन सी कॉस्ट है ये?
वेरिएबल
सर मैं बताऊँ, फिक्स तो नहीं है, फिक्स्ड कॉस्ट तो नहीं है, ये तो मैं बिल्कुल श्योर हूँ। क्यों? क्योंकि ये टोटल में सेम नहीं है। अब देखना ये है कि ये पर यूनिट सेम है या नहीं है, तो आप पर यूनिट अलग से निकाल लो। कैसे निकालोगे आप पर यूनिट? पाँच हजार कॉस्ट आती है, कितने यूनिट बनाने पे बोलो?
पचास।
पचास, तो एक पे कितनी है बताओ फटाफट, हंड्रेड।
हम्म।
पचपन सौ कॉस्ट आती है, कितने पे?
पचपन।
पचपन पे एक पे कितनी आई? हंड्रेड।
सौ।
तो बताओ क्या पर यूनिट सेम है?
सेम है।
तो भाई ये आपकी कॉस्ट है वेरिएबल, ये आपकी कॉस्ट है वेरिएबल, ठीक है, done. Let us take one more example, एक और एग्जांपल ले लेते हैं, फिर अपने को और क्लैरिटी आ जाएगी। मान लीजिए आप प्रोड्यूस करते हैं हंड्रेड यूनिट और आपकी टोटल कॉस्ट आती है फाइव थाउजेंड। आप वन ट्वेंटी यूनिट्स प्रोड्यूस करते हैं और आपकी टोटल कॉस्ट आती है फिफ्टी फाइव हंड्रेड। आपको बताना है ये फिक्स है या वेरिएबल है। सेमी वेरिएबल छोड़ो, बस आप ये बताओ फिक्स है या वेरिएबल है या दोनों नहीं है। ये कॉस्ट फिक्स है, वेरिएबल है या दोनों नहीं है। भाई अगर आपके पास कैलकुलेटर नहीं है तो कैलकुलेटर ले लेना, अभी नहीं भी तो चलेगा, लेकिन नेक्स्ट क्लास के लिए आप कैलकुलेटर रख लेना साथ में, because अभी बहुत छोटे छोटे पॉइंट है, कोई दिक्कत नहीं है, अभी हम कर लेंगे डिस्कशन इसी में, आ, कोई बात नहीं।
दोनों नहीं है।
हम्म, बोलो भाई, फिक्स है वेरिएबल है?
कोई भी नहीं।
कोई भी नहीं है,
पर यूनिट भी अलग है।
कोई भी नहीं है। अच्छा एक बार निकालना पर यूनिट कितनी आ रही है, एक मिनट, पाँच हजार डिवाइडेड बाय हंड्रेड कितनी आ गई?
अगर देखिए सौ
पचास रुपये पर यूनिट। बोलो, पचपन सौ डिवाइडेड बाय वन ट्वेंटी, अब कितनी आएगी?
पचास। Forty five point eight three.
Forty five point.
Eight three.
तो भाई ये पर यूनिट में सेम नहीं है, नहीं है तो वेरिएबल कॉस्ट नहीं है।
नहीं। हम्म।
क्या ये फिक्स है? दोनों, दोनों में सेम है पर टोटल कॉस्ट, तो ये फिक्स भी नहीं है।
नहीं टोटल में नहीं।
तो फिर ऐसे ही कॉस्ट को हम क्या बोलते हैं?
Semi variable.
तो this type of cost लिख लो आप साथ साथ, this type of cost is known as Semi variable cost.
Variable और सेमी फिक्स।
हाँ, सेमी वेरिएबल या सेमी फिक्स भी बोल सकते हो, बिल्कुल सही है। This type of cost is known as semi variable cost या फिर सेमी फिक्स्ड कॉस्ट भी बोल सकते हैं, बिल्कुल सही जवाब है। सेमी वेरिएबल भी बोल सकते हैं, सेमी फिक्स भी बोलते हैं, चलेगा। अच्छा एक बात बताओ, जो ये पांच हजार रुपये कॉस्ट है, इसके अंदर ना ये फिक्स है ना ये वेरिएबल है, तो क्या मैं ये कह सकता हूं इसके अंदर फिक्स भी है और वेरिएबल भी है?
हम्म। यस।
बोलो, इस पचपन सौ के अंदर फिक्स भी है और वेरिएबल भी है।
हम्म। वेरिएबल।
अगर हम marginal costing के चैप्टर की बात करें तो हमें कौन सी कॉस्ट की जरूरत है, टोटल की या वेरिएबल की?
वेरिएबल।
तो फिर हमें ये मतलब अलग करनी पड़ेगी नहीं पड़ेगी, सेग्रीगेट करना पड़ेगा, किसमें फिक्स कितनी है, इसमें वेरिएबल कितनी है।
पड़ेगी। हम्म। हम्म।
तो अभी मैं आपको ये सिखाऊंगा सबसे पहले कि इसको सेग्रीगेट कैसे करते हैं, इसको अलग कैसे करते हैं, ठीक है ना। एक, एक क्लास का एक, एक एग्जाम्पल लेंगे हम लोग और उस एग्जाम्पल की हेल्प से हम सीखेंगे कि इसको फिक्स कैसे, आ, वेरिएबल कैसे करते हैं, फिक्स कैसे, फिक्स कैसे निकालेंगे, इसमें से वेरिएबल कैसे निकालेंगे। ठीक है, यहीं कर लेता हूँ इसको, यहीं, यहीं पे सॉल्व करता हूँ पास में, ठीक है। देखो इसका एक फॉर्मूला है, फॉर्मूला लिखो चेंज, ये फॉर्मूला नहीं है, आप समझ जाओगे, यही आना चाहिए। Change in cost divided by change in units, change in units. बताना चेंज इन कॉस्ट कितनी है। ये देखो, ये पाँच हजार है, ये पाँच हजार है ना कॉस्ट, पाँच हजार से कितनी हो गई, फिफ्टी फाइव हंड्रेड हो गई, फाइव थाउजेंड से fifty five hundred.
पाँच। हम्म। पचपन सौ।
What is the change, पाँच सौ।
पाँच सौ।
What is the change in units, ये रहा, ये रहा, ये रहा, ये रहा, ये रहा, twenty. What is the balance, इसको डिवाइड करने से कितना आएगा बताओ जरा एक बार।
Twenty five.
हम्म,
twenty five.
Rupees twenty five per unit, ऐसे आएगा ना, Rupees twenty five per unit आएगा ना, बोलो भाई, Rupees twenty five per unit आ गया।
हम्म। हाँ जी।
इसका क्या मतलब बनता है भाई rupees twenty five per unit का? ये rupees twenty five पर, पर यूनिट क्या चीज है, वेरिएबल और फिक्स?
वेरिएबल कॉस्ट। वेरिएबल, क्योंकि वेरिएबल कॉस्ट ही पर यूनिट होती है, फिक्स इन टोटल होती है।
कैसे पता? क्योंकि वेरिएबल कॉस्ट ही तो चेंज होती है पर यूनिट, फिक्स तो चेंज होती नहीं, फिक्स तो हमेशा सेम रहती है, तो वेरिएबल ही तो चेंज होती है।
हम्म। हाँ। हम्म।
इसका मतलब ये ट्वेंटी फाइव पर यूनिट कौन सी कॉस्ट है, वेरिएबल कॉस्ट है।
वेरिएबल।
ये twenty five per unit variable cost है ना।
हम्म।
अब हम थोड़ा सा इसको एनालिसिस करेंगे। आपके पास कितने यूनिट्स थे पहले केस में?
सौ।
सौ यूनिट थे। आप बताओ सौ यूनिट में वेरिएबल टोटल कॉस्ट कितनी है सौ यूनिट में?
पाँच हज़ार।
एक मिनट, सौ यूनिट में आपकी कॉस्ट आती है जी पांच हजार।
हम्म।
अब इस पांच हजार में वेरिएबल कितनी है बोलो? Twenty five per unit.
Twenty पर यूनिट सौ।
और यूनिट कितने हैं? तो आपकी वेरिएबल कॉस्ट हो गई सौ इंटू पच्चीस, यानी कितने रुपए?
हम्म। पच्चीस
पच्चीस सौ। और फिक्स कॉस्ट ऑटोमेटिकली रिमेनिंग रह गई कितनी?
पच्चीस सौ।
पच्चीस सौ। डन है, हमने निकाल लिया, हमने कैलकुलेशन कर ली जी, वेरिएबल कितनी है, फिक्स कितनी है। सुनो सुनो, इसके बाद आपके पास यूनिट कितने थे नेक्स्ट केस में?
एक सौ बीस।
120 यूनिट थे। मैं एक क्वेश्चन पूछूँगा, कॉस्ट आपकी कितनी थी यहां पर?
पचपन सौ।
पचपन सौ। इनमें से वेरिएबल कितनी और फिक्स कितनी है? रुको, आप चाहो तो ऐसे भी कर सकते हो कि सर फिक्स तो पच्चीस सौ रहेगी ना।
हम्म।
अब आपने बोला था फिक्स तो हमेशा सेम रहती है, तो फिक्स तो पच्चीस सौ ही रहेगी, इसका मतलब वेरिएबल जो बाकी बच जाएगी पचपन सौ में से अगर हम पच्चीस सौ निकाल दे बाकी कितना बच गया?
तीन तीन
तीन हजार। लेकिन आप इसे क्रॉस चेक भी कर सकते हैं। कैसे? वेरिएबल कॉस्ट का भी आपने निकाला है कि ट्वेंटी फाइव पर यूनिट सेम रहेगी।
हम्म।
वेरिएबल कॉस्ट वो होती है जो पर यूनिट क्या रहती है, सेम रहती है।
सेम।
तो भाई पर यूनिट अगर सेम रहती है तो ये पच्चीस रुपये सेम रहेगी, लेकिन इस पर यूनिट कितने हैं?
हम्म। एक
एक सौ बीस, तो ये तीन हज़ार रुपये आ रहा है, ये तीन हज़ार रुपये आ रहा है। बताओ भाई वेरिएबल कॉस्ट और फिक्स कॉस्ट क्लियर हो गया नहीं हो गया? तो अगर marginal costing का चैप्टर जब हम पढ़ते हैं, जब हम इसको डिस्कशन करेंगे, तो अगर हमें वेरिएबल कॉस्ट की रिक्वायरमेंट होगी तो इस एग्जांपल में तीन हज़ार रहेगी और इस एग्जांपल में पच्चीस सौ रहेगी। बोलो प्लीज क्लियर और not clear?
हम्म।
हाँ जी, सेमी वेरिएबल में से वेरिएबल और फिक्स अलग करना आ गया,
हाँ जी।
ठीक है ठीक है। अब हम पढ़ेंगे कंसेप्ट को, marginal costing को। अच्छा एक बात बताओ, marginal costing चैप्टर को जब मैं पढ़ाऊंगा तो मैं आपको क्या सिखाने वाला हूँ? मैं आपको कोई कॉस्ट कैलकुलेट करना सिखाने वाला हूँ या डिसीजन मेकिंग सिखाने वाला हूँ?
और Decision making.
Decision making, right ना। हमने पहले डिस्कस किया था कि marginal costing जो है वो एक टेक्निक ऑफ कॉस्टिंग है, टेक्निक ऑफ कॉस्टिंग है जो हमारी हेल्प करेगी इन डिसीजन मेकिंग, जो हमारी हेल्प करेगी इन डिसीजन मेकिंग।
हम्म। डिसीजन।
वो कैसे हेल्प करेगी हम डिस्कशन करेंगे, ठीक है ना। देखो एक छोटा सा एग्जांपल लूंगा, अभी मैं सिर्फ जो है ना आपको इंट्रो पार्ट में ले रहा हूँ, कोई फॉर्मूला भी मैं नहीं लिख रहा हूँ, कोई कुछ नहीं लिख रहा हूँ, मैं तो सिर्फ समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है ना। मान लो मैं एग्जाम्पल लेता हूँ एक कोचिंग इंस्टीट्यूट की, ठीक है, ये बेस्ट एग्जाम्पल है क्योंकि हम सारा दिन इसी में काम करते हैं तो हमारे हिसाब से ये जल्दी बेटर आपको समझ में आएगी, ठीक है। एक कोचिंग सेंटर नया ओपन होता है, ठीक है भाई। अच्छा, और मैं ना ऑनलाइन कोचिंग सेंटर की बात नहीं कर रहा हूँ, एक बार एग्जांपल के लिए मैं face to face coaching centre की बात कर रहा हूँ। मैं ऑनलाइन की एग्जांपल भी ले सकता हूँ, बट मैं अभी फेस टू फेस का ले रहा हूँ, और मैं अलग इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ऑनलाइन में वेरिएबल कॉस्टिंग, वेरिएबल कॉस्ट अलग होती है और फेस टू फेस में वेरिएबल कॉस्ट अलग हो सकती है, ठीक है ना। <clears throat> नेचर ऑफ वेरिएबल कॉस्ट। तो बात करते हैं कोचिंग कॉस्ट की। देखो हमने ये डिसीजन लिया कि एक इंस्टीट्यूट तैयार किया जाए और जहां पर जब स्टूडेंट आएंगे तो उन्हें पढ़ाया जाएगा और पर स्टूडेंट से हम अपने चार्जेस लेंगे, ठीक है। हमने ये डिसाइड किया कि जब स्टूडेंट आएगा तो हमारे खर्चे क्या क्या होंगे, ठीक है। तो हमने देखा जी हमारे खर्चे होंगे कि सबसे पहले स्टूडेंट को बैठने के लिए चेयर चाहिए, ठीक है ना। तो एक हमारा चेयर का एक्सपेंस होगा, हम्म?
हम्म।
फिर अच्छा मैं ये अज्यूम कर रहा हूं जो चेयर का एक्सपेंस है ना, ये हमारा वेरिएबल एक्सपेंस है। वेरिएबल का मतलब है कि अगर एक स्टूडेंट है तो एक चेयर, दो स्टूडेंट है तो दो चेयर।
दो चार।
अच्छा ऑफ कोर्स इसमें तो कोई डाउट ही नहीं। अच्छा इसमें हमारी जो मतलब मैं बोलूँगा इसमें जो आ, क्या बोलते हैं यूनिट है, जिसे हम कहते हैं one extra unit, one unit producing one unit. अब प्रोड्यूसिंग तो इसमें आएगा नहीं, एक तरह से आ भी सकता है। अभी क्या होना, मेरे कुछ रिलेटिव मुझे मिले थोड़े दिन पहले और मुझे बोलने लगे जी आप क्या करते हो? मैंने कहा जी हमारी फैक्ट्री है। बोले आपकी फैक्ट्री है? मैंने कहा हाँ, हमारी फैक्ट्री है, हम मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। बोला जी क्या बनाते हो आप? मैं कहा हम सीएमए बनाते हैं। <laughs> तो भाई हम सीएमए बनाते हैं, हमारा काम है मैन्युफैक्चरिंग करना है, हम सीएमए बनाते हैं, तैयार करते हैं सीएमए, तो वो हमारे लिए एक यूनिट है, एक सीएमए स्टूडेंट यानी कि एक यूनिट है ना। तो एक यूनिट के लिए एक चेयर। और हम ये मान के चल रहे हैं कि जब स्टूडेंट पढ़ने आता है ना तो वो ये कसम खा के आता है कि ये चेयर जो है ना इसके बाद नहीं चलेगी, आज हम इस पे बैठे हैं, आखिरी क्लास तक इसको तोड़ के विनाश करके जाएंगे इसका मतलब आप इसे फिक्स में मत कवर करना कि सर ये चेयर तो सालों साल चलने वाली है। ना ना भाई, ये चेयर कैसी भी ले आए, स्टूडेंट ने मतलब इसको ख़त्म करके जाना है। तो एक चेयर पर हमारा मान लो खर्चा होता है पंद्रह सौ रुपये। उसके बाद आता है जी, जब भी एक स्टूडेंट आएगा हमें उसको बुक्स देनी पड़ेगी पढ़ने के लिए, यस और नो। अब बुक्स हम खुद देते हैं इंस्टीट्यूट, मतलब हमारा जो कोचिंग सेंटर है वो अपनी सेल्फ बुक बनाते हैं हम अपनी, जिसमें हम सीएमए का स्टडी मटेरियल भी कवर कर लेते हैं, थोड़ा सा प्रमोशन भी जरूरी है ना हमारी <laughs> तो सीएमए का स्टडी मटेरियल भी कवर कर लेते हैं, एमसीक्यूज भी कवर कर लेते हैं, और मतलब ऐसी बुक बनाते हैं कि आपको और कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ती। Content is more than enough to get good marks, ठीक है ना। अच्छा एक स्टूडेंट आएगा तो उसको एक बुक चाहिएगी, दो आएंगे तो उसको दो चाहिएंगी, तीन आएंगे तीन आएंगी, तीन चाहिएगी। तो इसका मतलब ये वाली जो खर्चा है ये भी हमारा वेरिएबल है। वेरिएबल मतलब जो यूनिट के साथ साथ बढ़ेगा, प्रोपोर्शनेटली, डायरेक्ट प्रोपोर्शन, मतलब एक बुक, दो बुक, तीन बुक, जितने स्टूडेंट उतनी बुक्स, ठीक है। मान लो एक स्टूडेंट को जो बुक जाती है उसकी कॉस्ट हमारी दो हज़ार रुपये पड़ती है, या पंद्रह सौ मान लेते हैं। ये मत सोचना, आप सोच लोगे सर दो हज़ार कहाँ से लग जाएंगे बुक में, ये मैंने इसलिए लिया कि एग्जाम्पल थोड़ा ईजी हो जाए, पंद्रह सौ पंद्रह सौ, ठीक है। तो हाँ जी, ये हमारी इंस्टीट्यूट की जो है ना एक बार के लिए मान लेते हैं वेरिएबल कॉस्ट है। बोलो कौन सी कॉस्ट है? वेरिएबल कॉस्ट, ठीक है ना। अब थोड़ी बात कर लेते हैं फिक्स कॉस्ट की। हालांकि मैं चाहता था कि मैं आपसे पूछूं इनमें से वेरिएबल कौन सी है, फिक्स कौन सी है, बट मैं बता ही रहा हूं आपको, कोई बात नहीं। जब इंस्टीट्यूट हमने ओपन कर लिया है फेस टू फेस, तो अभी हमें जो बिल्डिंग हमने किराए पे ली है ना, हमने रेंट पे ली है बिल्डिंग, मान लीजिए हमने रेंट पे ली है, तो उस बिल्डिंग का हमें क्या देना पड़ेगा बोलो फटाफट? रेंट देना पड़ेगा। उस बिल्डिंग का हमें रेंट देना पड़ेगा, ठीक है। तो रेंट बताओ भाई, रेंट जो है वो हमारी फिक्स कॉस्ट में आएगा या वेरिएबल?
अब सर कितने भी स्टूडेंट आ जाएं, कितने भी स्टूडेंट आ जाएं पढ़ने के लिए, वो तो फिक्स ही रहेगा, वो तो फिक्स ही रहेगा। मतलब ऑफ कोर्स एक लिमिटेड कैपेसिटी तक, अगर रूम में पचास बच्चे बैठ सकते तो ये थोड़ा ना कि सौ आ जाएंगे, फिर तो एक रूम और लेना पड़ेगा, फिक्स कॉस्ट बढ़ जाएगी। ऐसे क्वेश्चन भी करेंगे कि अगर आप अपनी कैपेसिटी से ज़्यादा प्रोडक्शन करते हैं तो आपकी फिक्स कॉस्ट एक यूनिट एक्स्ट्रा प्रोडक्शन करने से भी डबल हो सकती है। जैसे मान लीजिए एक रूम है और उसमें पचास स्टूडेंट पढ़ते हैं और हमारे पास इक्यावन स्टूडेंट आ गए, तो आप बताइए हमें एक रूम की जरूरत पड़ेगी या दो रूम की? दो रूम की पड़ेगी। एक रूम, एक स्टूडेंट के लिए भी हमें एक्स्ट्रा कॉस्ट उतनी कवर करनी पड़ेगी जितनी फिक्स कॉस्ट हमारी एक रूम की एक एक्स्ट्रा हो जाएगी। तो ऐसे क्वेश्चन भी पेपर हम पढ़ेंगे जहां पर अगर हम अपनी कैपेसिटी से एक यूनिट भी एक्स्ट्रा बनाते हैं तो हमारी फिक्स कॉस्ट सीधा डबल हो जाती है। बट वो सब बाद में, अभी हम मानते हैं पचास ही आएंगे, ठीक है ना, मान लो। तो रेंट, रेंट हो गया, मान लीजिए रेंट जो है ना, <clears throat> एक बार के लिए हम रेंट मान लेते हैं जी, रेंट हमारा आता है जी चालीस हज़ार रुपये, ठीक है, चालीस हज़ार रुपये। अभी आप ये मत सोचना कि ये पर मंथ है या पर ईयर है, आप छोड़ो, अभी ये सेशन का है, हम एक सेशन की बात कर रहे हैं, हमारा एक सेशन छः महीने का चलता है, हम उस सेशन वाइज बात कर रहे हैं, ठीक है ना। रेंट हो गया। इसके अलावा मैं बताऊं, जो मैं पढ़ाता हूँ उसके लिए मुझे लैपटॉप चाहिए, ठीक है, और उसके लिए हम प्रोजेक्टर का यूज़ करते हैं, जो आप देख पाते हो प्रोजेक्टर के थ्रू स्क्रीन दिखती है आपको, फेस टू फेस में आप बैठोगे तो वो प्रोजेक्टर पे सब कुछ दिखाई देता है। तो आप बताओ जो आ, कैमरे के भी वहाँ पर यूज़ होता है, कैमरा, लैपटॉप, प्रोजेक्टर, आप प्लीज़ टेल मी ये सब चीज़ें जो है ये हमारी वेरिएबल है या फिक्स है? फिक्स्ड है। ऐसे थोड़ी कि दूसरा स्टूडेंट आएगा तो दो प्रोजेक्टर चाहिए, तीसरा आएगा तीन प्रोजेक्टर चाहिए, वो तो एक ही लगेगा, कितने भी स्टूडेंट आ जाएं, यस और नो। तो भाई इनकी मैं बोलूंगा डेप्रिसिएशन। क्या वर्ड यूज किया मैंने? डेप्रिसिएशन। मैं यहाँ पर उनकी क्वेश्चन नहीं, डेप्रिसिएशन लेंगे हम, डेप्रिसिएशन ऑफ इक्विपमेंट, ऐसे मैंने वर्ड यूज कर दिया एक बार। अब डेप्रिसिएशन एक्चुअल में एक बड़ा लंबा चौड़ा मतलब पार्ट है कि ये फिक्स है या वेरिएबल है, अभी आप इस चक्कर में मत पड़ो, मैं अभी डेप्रिसिएशन को मान रहा हूँ फिक्स कॉस्ट, ठीक है। और ये मान लो जी हमारा है तीस हजार रुपये, ठीक है। अब हमने डिसाइड किया जी जो एक स्टूडेंट आएगा ना उसकी हम फीस रखेंगे दस हजार रुपये, ठीक है। लो जी आपके सामने कोस्टिंग, कोचिंग इंस्टीट्यूट का एक पूरा स्ट्रक्चर मैंने दे दिया है कि अगर एक स्टूडेंट आता है पर स्टूडेंट की हमारी फीस रहेगी दस हज़ार रुपये, और एक स्टूडेंट को पढ़ाने के लिए हमारे वेरिएबल एक्सपेंसेस ये होते हैं, फिक्स्ड एक्सपेंसेस ये होते हैं, ठीक है। अब मेरे पास आपके लिए यहाँ पर कुछ क्वेश्चन है। पहले मैं क्वेश्चन नंबर वन पूछूंगा, आप उस क्वेश्चन वन का आंसर दीजिए और फिर मैं क्वेश्चन नंबर टू पूछूंगा, ठीक है ना। पहले क्वेश्चन वन को सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर वन है, आप लिख लेना प्लीज, मैं क्वेश्चन नंबर वन रिमूव कर दूंगा, क्वेश्चन नंबर वन रिमूव करूंगा लिख के।
अच्छा एक बात बताओ, कोई भी बिजनेसमैन जब बिजनेस करता है ना तो उसका पता है पहला प्राइमरी ऑब्जेक्टिव क्या होता है? देखो वैसे तो हर बिजनेसमैन का एक ही ऑब्जेक्टिव होता है, प्रॉफिट। प्रॉफिट, प्रॉफिट नहीं, बहुत सारा प्रॉफिट, बेहिसाब प्रॉफिट। हर इंस्टीट्यूट, हर बिजनेसमैन वो चाहता है मेरे को बहुत सारा प्रॉफिट हो। लेकिन खैर ये तो ख्वाब होते हैं ना, ये तो सपने होते हैं कि बहुत सारा प्रॉफिट हो भाई, ये हो वो। लेकिन उसकी सबसे पहली इच्छा ही होती है कि जो मेरी कॉस्ट है ना वो कवर्ड हो जाए। एटलीस्ट मैं एक ऐसी सिचुएशन में आ जाऊँ जहाँ मेरी कॉस्ट और मेरी इनकम क्या हो जाए, बराबर हो जाए। मेरी क-, मतलब जो मेरे को आ रहा है और जो मेरा जा रहा है वो बराबर हो जाए। ये बड़े टेक्निकल वर्ड्स हैं, मैं आपको धीरे धीरे इंट्रोड्यूस करूंगा। मेरा क्वेश्चन ये है कि कितने स्टूडेंट आने पर, how many student required, how many student required to, to, uh, to cover all the cost, to cover all the cost, मतलब बेसिकली मैं बोलूंगा to cover fix the cost, fix cost, to cover the fix cost. तो बताइए how many students, how many students required to cover entire fixed cost. मैं जानबूझ के नहीं बोल रहा हूं ब्रेक इवन पॉइंट, है ना। आपको लगेगा अरे सर ये तो ब्रेक इवन पॉइंट है, मेरे को मालूम है। मैं चाहता हूं कि मैं धीरे धीरे इंट्रोड्यूस करूं आपको शब्द, इतनी जल्दी इंट्रोड्यूस नहीं करूं, धीरे धीरे आपको उस पॉइंट पे लेके जाऊंगा, फिर बोलूंगा उसको ब्रेक इवन क्यों कहते हैं, एटसेट्रा एटसेट्रा, राइट। तो कोई भी इंस्टीट्यूट, कोई भी बिजनेसमैन चाहता है कि कितने स्टूडेंट आएंगे जिससे हमारी इंटायर फिक्स कॉस्ट कवर हो जाए। पहले हमारी फिक्स कॉस्ट कवर हो जाए। अब देखो ऐसे तो रैंडमली समझ में नहीं आ रहा कितने होने चाहिए। एक काम करते हैं, एक ट्राई करते हैं। ये तो हमारा डाटा हो गया, ये हमारे पास डाटा है, ये हमारा क्वेश्चन का डाटा है। एक, एक ट्राई करते हैं। आ, अगर मान लीजिए वन स्टूडेंट आता तो क्या आंसर आएगा, क्या होगा हमारे साथ, कितना प्रॉफिट, कितना लॉस, क्या होने वाला। आओ करते हैं पहले बताओ, एक स्टूडेंट अगर आता है, एक स्टूडेंट अगर आता है तो उसकी फीस कितनी है, जल्दी बोलो।
दस हज़ार।
दस हज़ार रुपये। तो हमारी कलेक्शन कितनी हो गई, दस हज़ार रुपये। अच्छा आप बताओ दस हज़ार में से पहले कौन सी कॉस्ट माइनस करोगे आप?
Variable,
Variable cost. Why first deducting variable cost?
क्योंकि जितना उस पर लगा है उतना तो
हाँ, कोई भी बंदा सबसे पहले वेरिएबल कॉस्ट इसलिए माइनस करता है कि जो हमने डायरेक्टली खर्च किया है वो तो पहले माइनस करें, फिर देखेंगे जो हमारे खर्चे बड़े वाले हैं वो कवर अप होते हैं नहीं होते। वेरिएबल कॉस्ट कौन सी होती है? जो प्रोडक्शन की यूनिट की एक्स्ट्रा प्रोडक्शन की वजह से हुई है। तो भाई जो एक्स, जो डायरेक्टली हमारे प्रोडक्ट से रिलेटेड है उसको तो हम हाथ के हाथ ही माइनस कर देते हैं। तो कितनी है वेरिएबल कॉस्ट? सर ये दो है वेरिएबल कॉस्ट, पंद्रह सौ, पंद्रह सौ कितनी, तीन हज़ार। So what is the balance left?
सात हज़ार।
Seven thousand. अब इस सेवन थाउजेंड का एक नया नाम है, that is called contribution.
इसको एक और नाम भी बोलते हैं प्रॉफिट। अभी नहीं बोल रहा, ठीक है, लेकिन मैं इसे प्रॉफिट बोलूँगा जरूर, ठीक है। अभी मैं इसे कंट्रीब्यूशन नहीं बोलूँगा, लेकिन एक टाइम जरूर आएगा जब मैं इसे बोलूँगा यही ही प्रॉफिट है, ये एक्चुअल में प्रॉफिट ही है, राइट। तो अभी हमने बोला है कंट्रीब्यूशन, <clears throat> ठीक है। हाँ जी, कंट्रीब्यूशन क्या होता है बताओ फटाफट, व्हाट इज कंट्रीब्यूशन? अब फटाफट फॉर्मूला आएगा जबरदस्त जवाब में, मेरे को मालूम है क्या होता है contribution. Sir sale minus variable cost is known as contribution. गलत बोल रहे हो, गलत बोल रहे हो, ये फॉर्मूला बोल रहे हो। अगर मैंने, मैंने फॉर्मूला पूछा ही नहीं, मैंने पूछा क्या होता है कंट्रीब्यूशन, मैंने पूछा ही नहीं फॉर्मूला क्या है कंट्रीब्यूशन का। सर कंट्रीब्यूशन क्या होता है आप बता दो सर। सर कंट्रीब्यूशन वो अमाउंट होता है जो आपकी फिक्स्ड कॉस्ट को कवर करने में काम आता है। आप बताओ आपकी फिक्स्ड कॉस्ट कितनी है? चालीस और तीस, सत्तर।
सत्तर।
यहां से हम माइनस करेंगे फिक्स कॉस्ट, यहां से हम माइनस करेंगे फिक्स कॉस्ट, यानी कि सेवेंटी थाउजेंड, और हमारा आता है यहाँ पे loss, That is sixty three thousand.
sixty three.
सही है? क्या आता है यहाँ पे लॉस?
लॉस।
यानी कि अगर पूरे सेशन में सिर्फ एक स्टूडेंट पढ़ने आए तो प्रॉफिट होगा या लॉस होगा?
लॉस।
लेकिन कंट्रीब्यूशन आ रहा है नहीं आ रहा?
आ रहा है।
आ रहा है, कंट्रीब्यूशन तो आ रहा है, राइट। कंट्रीब्यूशन तो आ रहा है, कितना आ रहा है? सात हजार रुपये। अगर ये स्टूडेंट भी ना आता और हम इंस्टीट्यूट रन करते, हम बंद नहीं कर रहे हैं, इंस्टीट्यूट रन करते, तो कितना लॉस आता?
Seventy thousand.
Seventy thousand. यानी कि एक स्टूडेंट ने, एक स्टूडेंट की फीस में से फिक्स्ड कॉस्ट के टुवर्ड्स कितना कंट्रीब्यूट हुआ?
सात हज़ार।
सात हजार रुपये। सर कंट्रीब्यूशन का मतलब contribution towards fixed cost, contribution towards fixed cost. एक स्टूडेंट की, अ, फीस में कितना अमाउंट है जो फिक्स्ड कॉस्ट को कंट्रीब्यूट कर रहा है, कम करने की कोशिश कर रहा है। सर यहां तो हमारा लॉस हो रहा है। मैंने कहा हमें ऐसी सिचुएशन देखनी है जहां पर हमारी फिक्स कॉस्ट, मतलब ऐसी, अ, अ, जो हमारा प्रॉफिट है ना वो जीरो हो जाए, हमारी फिक्स कॉस्ट फुल्ली कवर्ड हो जाए। कितने स्टूडेंट आने पर हमारी फिक्स्ड कॉस्ट फुल्ली कवर्ड हो जाएगी, मैं जानना चाहता हूँ। चलो एक काम करते हैं, अगर हम लेते हैं दस स्टूडेंट तो क्या आंसर आता है वो देख लेते हैं। टेन स्टूडेंट्स, फीस बताओ कितनी आएगी?
दस हज़ार into दस।
ten स्टूडेंट्स इंटू टेन थाउजेंड कितना आ गया?
वन लाख। वन लाख।
वन लाख आ गया। इसमें से क्या माइनस करेंगे? वेरिएबल कॉस्ट।
Variable cost.
Variable cost क्या होती है?
Per unit.
पर यूनिट, यानी पर स्टूडेंट। पर स्टूडेंट एक स्टूडेंट के पे कितनी लगती है बोलो फटाफट। ये रही, ये तीन हजार रुपये लगती है एक स्टूडेंट पे।
तीन हज़ार।
एक स्टूडेंट पे हमारी तीन हजार लगती है। तो टेन स्टूडेंट अगर आए हैं तो टेन स्टूडेंट्स को टेन चेयर चाहिएंगी, टेन, टेन बुक्स चाहिएंगी। कितनी कॉस्ट आएगी बोलो फटाफट?
तीस हज़ार।
तीस हजार रुपये आएगी। What is the balance left?
सत्तर हज़ार।
सत्तर हजार रुपये आ गया।
कंट्रीब्यूशन।
ये हमारा आ गया कंट्रीब्यूशन।
ये हमारा आ गया कंट्रीब्यूशन। इसमें से क्या माइनस करेंगे हम?
फिक्स कॉस्ट
फिक्स्ड कॉस्ट। कितनी फिक्स्ड कॉस्ट है?
सत्तर हज़ार
सत्तर हजार। और हमारा प्रॉफिट लॉस कितना आ गया?
ज़ीरो।
नील आ गया, नील आ गया। यानी कि यहाँ मैं लिखूंगा profit oblique loss that is nil, profit oblique loss that is nil, profit oblique loss that is nil. Sir इस पॉइंट को जहां पर हमारा प्रॉफिट लॉस नील आता है, इस पॉइंट को एक टेक्निकल नाम बोलते हैं break even point. Break even point ऐसा पॉइंट जहां पर हमारी फिक्स कॉस्ट पूरी कवर हो चुकी है। अच्छा तो क्या इस पॉइंट पर हमने प्रॉफिट कमाया?
नहीं नहीं।
हम्म, पर ईमानदारी से बताओ, इस पॉइंट पर हमें चैन की सांस मिलेगी नहीं मिलेगी?
हाँ।
क्यों?
क्योंकि कुछ गया भी नहीं,
कुछ गया भी नहीं और कुछ आया है, आया है, आया है।
आया भी नहीं।
क्या आपके प्रोडक्ट की, आपके इंस्टीट्यूट की ब्रांडिंग शुरू हो गई है?
हाँ।
छह महीने से इंस्टीट्यूट चल रहा है भाई, ब्रांडिंग हो गई, यस और नो? क्या आपके इंस्टीट्यूट की गुडविल बननी शुरू हो गई है? हाँ बिल्कुल गुडविल बननी शुरू हो गई है, बिल्कुल शुरू हो गई है। क्या ऐसी सिचुएशन में, थोड़ा सा लिख रहा हूं, मतलब ये कोई लिखने वाली बात नहीं है, there is a no income tax. अब आपका प्रॉफिट ही जीरो है तो इनकम टैक्स कहां से लगेगा? यस और नो? आपका इनकम टैक्स भी नहीं लगेगा। और क्या ऐसी जगह पर आने के बाद आपको एक, अ, मतलब एक आपको, अ, ऐसा लगता है कि फ्यूचर में हमारा प्रॉफिट बढ़ेगा? अब बोलो बोलो, क्यों बढ़ेगा फ्यूचर में?
बढ़ेगा बढ़ेगा। क्योंकि
क्योंकि सर अब अगला स्टूडेंट जो आएगा ना, वो फिक्स कॉस्ट तो पहले कवर हो चुकी है, अब वो तो खाली क्या देके जाएगा?
वो
प्रॉफिट ही देके जाएगा। वो तो प्रॉफिट, देखो ना, जब भी कोई नया स्टूडेंट आता है तो वो कुछ कंट्रीब्यूशन लेके आता है हमारे लिए। कोई भी नया स्टूडेंट आता है हमारे लिए क्या लेके आता है? कंट्रीब्यूशन लेके आता है सर हमारे लिए। और उस कंट्रीब्यूशन से हम किसको कवर करते हैं?
फिक्स कॉस्ट करते हैं।
फिक्स कॉस्ट को। और जिस स्टूडेंट पे हमारी सारी फिक्स कॉस्ट कवर हो गई, उसके बाद जो स्टूडेंट आएगा उसका कंट्रीब्यूशन जो होगा वो हम फिक्स्ड कॉस्ट के लिए रखेंगे या हमारा प्रॉफिट बन जाएगा।
प्रॉफिट
मैं एग्जांपल लेता हूं, ठीक है ना, एग्जांपल लेते हैं, एग्जांपल से बेटर अंडरस्टैंडिंग होगी। आप बताओ अगर 11 स्टूडेंट आते हैं तो क्या होगा? एक स्टूडेंट एक्स्ट्रा, लो जी ग्यारहवें स्टूडेंट आ रहा है, फटाफट आरती की थाली ले आओ, क्योंकि इसने हमें अब प्रॉफिट देना है ना। चलो हम शुरुआत से करते हैं। 11 students, very good, into rupees 10,000 पर स्टूडेंट, 1,10,000।
into दस हज़ार one lakh ten thousand plus variable variable
minus क्या करेंगे हम? variable cost. तो वही वेरिएबल कॉस्ट तो पर स्टूडेंट लगती है, और पर स्टूडेंट की कितनी कॉस्ट है? 3,000।
तीन हज़ार
तो 11 स्टूडेंट्स की कॉस्ट कितनी बनेगी जल्दी बोलो?
थर्टी थ्री थाउजेंड
33,000।
कितना बच गया?
Seventy seven.
Seventy seven thousand. क्या चीज है ये?
कंट्रीब्यूशन
कंट्रीब्यूशन है, कंट्रीब्यूशन है। अब बताओ इसमें फिक्स कॉस्ट कितनी है?
सत्तर हज़ार।
सत्तर हजार। बैलेंस कितना बचा?
सात हज़ार।
सेवन थाउजेंड। ये क्या चीज आ गई आपकी?
प्रॉफिट
मैं एक क्वेश्चन पूछूँगा, मुझे उस क्वेश्चन का आंसर दोगे तभी मुझे लगेगा कि आपको समझ में आया है। मुझे सिर्फ ये बताओ, जो इलेवेंथ वाला स्टूडेंट था, इलेवेंथ स्टूडेंट, लास्ट वाला स्टूडेंट, ग्यारहवां स्टूडेंट, ये तो ग्यारह स्टूडेंट बोले मैंने, जो इलेवेंथ स्टूडेंट आया था वो हमें कितना कंट्रीब्यूशन दे रहा है?
सात हज़ार ही।
हाँ, उसका देखो इलेवेंथ स्टूडेंट का मतलब एक स्टूडेंट, लेकिन ये ग्यारहवां स्टूडेंट है। इससे पहले कितने आ चुके हैं? दस, और वो हमारी सत्तर हजार रुपए की फिक्स कॉस्ट क्या कर चुके हैं?
कवर।
कवर कर चुके हैं। ये ग्यारहवां स्टूडेंट है, ये हमारे दस हजार रुपए लेके आए।
हम्म।
देखो भले ही हमारी फिक्स कॉस्ट कवर हो गई, तो क्या हमारी वेरिएबल भी हमेशा के लिए कवर हो गई?
नहीं।
या वो तो लगेगी? जब भी नया स्टूडेंट आएगा वेरिएबल कॉस्ट तो लग के रहेगी, उसे आप रोक नहीं सकते हैं। कितनी लगेगी बोलो फटाफट? तीन हजार।
तीन हज़ार।
तो हमारा प्रॉफिट कंट्रीब्यूशन कितना बचा? कंट्रीब्यूशन, कंट्रीब्यूशन बचा सात हजार।
हज़ार।
क्या फिक्स कॉस्ट ऑलरेडी कवर हो चुकी है पहले दस में?
हो चुकी।
हो चुकी है। तो क्या मैं कह सकता हूं यही सेवन थाउजेंड जो है एक्चुअली में हमारा क्या है?
प्रॉफिट।
तो क्या मैं सही कह रहा था कंट्रीब्यूशन ही प्रॉफिट होता है?
हाँ।
भाई मैं कह तो रहा था कि contribution is equal to profit, लेकिन उसे हम प्रॉफिट तब तक नहीं बोल पाते जब तक कि वो फिक्स कॉस्ट को कवर ना कर ले, जब तक कि वो हमारे फिक्स कॉस्ट को कवर ना कर ले, है ना।
फिक्स कॉस्ट कवर ना कर ले।
जब तक हम वो हमारी फिक्स कॉस्ट को कवर ना कर ले तब तक हमारा दिल नहीं करता उसे प्रॉफिट बोलने का, क्योंकि अभी कुछ फिक्स कॉस्ट पूरी करने में रह गई होती है। जिस दिन फिक्स कॉस्ट कवर हो जाती है उसके बाद हर यूनिट हमारे लिए सिर्फ क्या लेके आता है? प्रॉफिट लेके आता है। वो हर कंट्रीब्यूशन हमारे लिए क्या बनना शुरू हो जाता है? प्रॉफिट हो जाता है। अब आप बताओ कंट्रीब्यूशन क्या होता है? मैं फिर बोलूंगा फॉर्मूला मत बताना, आप बताओ what is contribution, contribution क्या होता है? फॉर्मूला मुझे भी आता है, आप मुझे बताओ कंट्रीब्यूशन क्या होता है।
कंट्रीब्यूशन वो प्रॉफिट है जो फिक्स कॉस्ट को कंपनसेट करता है।
कंट्रीब्यूशन is covering, बोलो क्या, फिक्स्ड कॉस्ट ओनली या fixed cost as well as profit?
Fix cost है।
As well as profit. तो contribution is covering fixed cost as well as profit. हो गया जी फाइनल। अब हमें समझ में आ गया जी कंट्रीब्यूशन क्या होता है, fixed cost as well as profit cover करता है कंट्रीब्यूशन, राइट।
Profit.
चलो एक बात बताओ, कंट्रीब्यूशन प्लस पॉइंट है या माइनस पॉइंट है?
Plus point.
Plus point है। कंट्रीब्यूशन क्या है? प्लस Point है, ठीक है।
Plus point.
एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछूंगा इस क्वेश्चन के अंदर, ठीक है। ये आपके सामने सेम डाटा है, मैंने एक क्वेश्चन ऑलरेडी पूछ लिया, दूसरा क्वेश्चन मैं पूछने जा रहा हूं, ठीक है। और उस क्वेश्चन का आंसर आप सोच के देना, क्योंकि मैं फिर बोलता हूं यहां पर हमें कॉस्ट कैलकुलेट नहीं करनी, हमें डिसीजन मेकिंग लेना है।
क्वेश्चन ये है मेरा, एक स्टूडेंट मेरे पास आता है और वो कहता है सर मैं फाइनेंशियल प्रॉब्लम में हूँ और मैं ना आपकी फीस मैंने सुना है कि टेन थाउजेंड रुपीज़ है, बट रियली सॉरी सर, मैं आपको मैक्सिमम फीस जो दे सकता हूँ ना वो सिर्फ चार हज़ार रुपये दे सकता हूँ, मैं इससे ज़्यादा फीस नहीं दे पाऊँगा, मैं इससे ज़्यादा फीस नहीं दे पाऊँगा।
हम्म। हम्म।
मेरी मैक्सिमम फीस जो है वो मैं मतलब मैक्सिमम फीस जो है वो आपको चार हज़ार ही दे सकता हूँ।
हम्म।
अब मेरा क्वेश्चन आप लोगों से ये है कि मुझे ये ऑफर एक्सेप्ट करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए, मतलब मुझे उस स्टूडेंट को ले लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। कहीं ऐसा तो नहीं मुझे लॉस हो जाएगा, अब मैंने तो दस हज़ार फीस रखी है, वो कितनी दे रहा है चार हज़ार, तो मुझे चार हज़ार रुपये में वो स्टूडेंट की जो है वो एक्सेप्ट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए?
सात हज़ार कर सकते हो।
कर सकते हो नहीं, या तो कर लेना चाहिए या नहीं करना चाहिए, कर लेना चाहिए।
कर लेना चाहिए।
बताओ, ए, एक मिनट रुको, आप इतने बताओ भाई, आप सोचो भाई, सोचो सोचो। हाँ जी, तो भाई क्या डिसीजन लिया आप लोगों ने, ऑफर एक्सेप्ट करें या ना करें? सर देखो, मैं दो तरीके से आपको इस ऑफर का समझाऊँगा। पहला केस हम वो लेते हैं जब हमारे दस स्टूडेंट ऑलरेडी आ चुके हैं और ये हमारा कौन सा स्टूडेंट है, ग्यारहवां।
हम्म। ग्यारह।
ग्यारहवां स्टूडेंट हमारे पास आ रहा है। बताइए हमारी सारी फिक्स कॉस्ट कवर हो चुकी है नहीं हो चुकी?
हो चुकी।
हो चुकी है। ये कितनी फीस दे रहा है?
चार हज़ार।
वेरिएबल कॉस्ट कितनी रहेगी?
तीन हज़ार।
वेरिएबल कॉस्ट कम नहीं होगी,
नहीं नहीं पर यूनिट सेम रहेगा।
वेरिएबल कॉस्ट सेम रहेगी, बिल्कुल सही है।
हम्म।
वेरिएबल कॉस्ट का सेलिंग प्राइस से कोई लेना देना नहीं होता। सेलिंग प्राइस जो होता है, जो कि दस हजार रुपये है, वो किसी प्रोडक्ट को बेचने की कॉस्ट, बेचने का प्राइस है। वेरिएबल कॉस्ट जो होती है वो प्रोडक्ट को बनाने की कॉस्ट है। आप सस्ता बेचोगे महँगा बेचोगे, that is a different matter, लेकिन बनाने की कॉस्ट तो वही रहेगी।
यस और नो? तो आप बताओ, अगर एक स्टूडेंट आपके पास इलेवेंथ नंबर पे आता है तो आप उसे कितनी फीस लोगे? चार हज़ार मान लो एक्सेप्ट करते हो।
चार हज़ार।
वेरिएबल कॉस्ट कितनी आएगी?
तीन हज़ार।
तीन हज़ार। तो आपका कंट्रीब्यूशन कितना बचा?
एक हज़ार।
क्या वो एक हज़ार अपने आप में प्रॉफिट है?
हाँ।
अगर एक स्टूडेंट आपको प्रॉफिट दे रहा है, भले ही वो एक हज़ार रुपए का ही प्रॉफिट दे रहा है, अगर आप नहीं लोगे तो वो नहीं आएगा, अगर आप नहीं लोगे तो वो नहीं आएगा, वो आपका एक हज़ार का प्रॉफिट भी जाएगा आपके हाथ से।
हम्म।
यस और नो? तो हमें ये ऑफर एक्सेप्ट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? Yes, the offer should be accepted.
करना चाहिए। अच्छा।
मेरा क्वेश्चन, कम से कम कितने लेने चाहिए? मान लीजिए एक स्टूडेंट आता है कि आप सर मुझे फ्री पढ़ा दो, हम बोलते हैं फ्री तो नहीं पढ़ा सकते कि कुछ खर्चे तो हमारे भी आएँगे। यस और नो? कम से कम मिनिमम फीस कितनी लेनी चाहिए कि ना उसको लॉस हो ना हमें लॉस हो,
जिसमें हमारी वेरिएबल कॉस्ट कवर हो।
जिसमें हमारी वेरिएबल कॉस्ट पूरी कवर हो जाए, यानी कि थ्री थाउजेंड।
तीन।
थ्री थाउजेंड से अगर आप कम लेते हो तो डेफिनेटली आप नुकसान में जाओगे, आपका लॉस होगा। लेकिन अगर आप थ्री थाउजेंड तक लेते हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आप एक स्टूडेंट से मिनिमम फीस कितनी एक्सेप्ट कर सकते हो? थ्री थाउजेंड। यहाँ पर थोड़े प्रोज एंड कॉन्स है। आप ये सोच सकते हो कि सर बाकी स्टूडेंट को पता लगेगा तो फिर वो भी कल को फीस की कम की डिमांड करेंगे। हम इन फैक्टर्स को इग्नोर करके चल रहे हैं। हम मान रहे हैं कि बाकी स्टूडेंट कुछ नहीं बोलेंगे, वो ये समझेंगे कि कोई स्टूडेंट रियली में फाइनेंशियल प्रॉब्लम में है, अगर एक बच्चे की फीस कम कर दी तो कोई दिक्कत नहीं है। Is it clear? ऐसा होता है, प्रैक्टिकली ऐसा होता है। अब मेरा दूसरा क्वेश्चन, अगर मान लो ये पहला स्टूडेंट होता तो आपको ये ऑफर एक्सेप्ट करना चाहिए था कि नहीं करना चाहिए था?
हम्म। करते।
तब भी हमें ये ऑफर एक्सेप्ट करना चाहिए था। देखो बताता हूं कैसे। मान लो अगर एक ही स्टूडेंट आता है और ये फर्स्ट स्टूडेंट है,
हम्म।
तो what is the fees?
दस हज़ार।
ये चार हजार रुपये दे रहे हैं।
हम्म।
What is the variable cost?
तीन हज़ार।
तीन हजार। What is the contribution?
एक हज़ार।
Minus fixed cost कितनी है?
सत्तर हज़ार।
सत्तर हजार। And what is the loss?
Sixty nine thousand.
Sixty nine thousand.
Nine thousand.
अब आप बोलोगे सर ये तो लॉस हो गया स्टूडेंट, क्या फायदा हुआ ऐसे स्टूडेंट का? मैं कहता हूं मान लो ये स्टूडेंट भी ना आता, जीरो होता स्टूडेंट, तो आपकी सेलिंग प्राइस तो जीरो हो जाती, वेरिएबल कॉस्ट तीन हजार रुपये नेगेटिव में आती। बोलो भाई,
वेरिएबल कॉस्ट तो लगती ही नहीं जब तक स्टूडेंट ही
नहीं नहीं, sorry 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 sorry, wait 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 wait. मान लो एक भी स्टूडेंट नहीं आता, एक भी स्टूडेंट नहीं आता तो आपका कंट्रीब्यूशन जीरो होता, क्योंकि अगर स्टूडेंट नहीं आया तो कनेक्टेड चेयर और वेरिएबल कॉस्ट भी मतलब नहीं लगती, लेकिन फिक्स कॉस्ट फिर भी लगती, रेंट तो आपको देना ही पड़ता, वो कितना लगता?
हम्म। हाँ।
सेवेंटी थाउजेंड, तो आपका लॉस कितना आता?
सत्तर हज़ार।
यानी कि एक स्टूडेंट के आने से आपका लॉस कम से कम एक हजार तो कम हुआ। यस और नो? तो ये ऑफर अगर आपको पहला स्टूडेंट हो या इलेवेंथ हो, एक्सेप्ट करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए?
करना चाहिए।
यस, एक्सेप्ट करनी चाहिए हमें। यस, हमें एक्सेप्ट करनी चाहिए। तो the offer should be accepted. Please tell me the point is clear और not clear. ये एग्जांपल हमारे बहुत काम आएगी, मैं बता रहा हूँ आगे भी चलती रहेगी और marginal costing के बहुत आगे तक ये बार बार हमें काम आएगी। अब आप एक काम करो, चैप्टर को शुरुआत करते हैं। सबसे पहले आप लिखो स्टेटमेंट, एक स्टेटमेंट बनाएंगे और अब हम इस स्टेटमेंट के बेसिस पर ना फॉर्मूलाज डेवलप करेंगे और उन फॉर्मूलाज को क्वेश्चन में अप्लाई करेंगे। ठीक है, लिखो स्टेटमेंट।
सबसे पहले होता है जी सेल्स पर यूनिट, ठीक है,
हम्म।
और वैल्यू। ये क्या मतलब है ना,
पर यूनिट और इन टोटल।
मान लो आप एक प्रोडक्ट को दस रुपए में बेचते हो एक यूनिट को, तो पर यूनिट प्राइस कितना है?
दस रुपये।
टेन। अगर आपने सौ यूनिट बेचे तो भी आपका पर यूनिट कितना रहेगा?
दस।
टेन। लेकिन अगर सौ यूनिट बेचोगे तो उनकी वैल्यू कितनी हो जाएगी?
Total thousand.
Total thousand हो जाएगी। तो हम सेल लिख रहे हैं पर यूनिट वाइज भी और वैल्यू वाइज भी, ठीक है। इसमें से आप माइनस करो वेरिएबल कॉस्ट। अब ये स्टेटमेंट आपको बस याद करनी है। याद क्या करनी है, अभी तो आप करके आए हो मेरे साथ, जो क्वेश्चन हमने किया वो ऐसे ही किया था। वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट होती है, नहीं होती? होती है।
होती है।
तो वैल्यू भी निकलेगी उसकी, हाँ निकलेगी। अब ये आ गया आपका कंट्रीब्यूशन। ये कंट्रीब्यूशन कौन सा है? पर यूनिट, और ये कंट्रीब्यूशन इन वैल्यू।
In total.
आप देखना ये काम आएगा, कहीं कंट्रीब्यूशन पर यूनिट काम आता है, कहीं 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 कंट्रीब्यूशन इन वैल्यू काम आता है, तो हमारे काम आएगा। इसमें से हम क्या माइनस करेंगे बोलो फटाफट?
Fixed cost.
Fixed cost, और ये ना सीधा यहाँ माइनस होगा।
Total में से।
यहाँ फिक्स्ड कॉस्ट जो होता है वो पर यूनिट नहीं होता, पर कई क्वेश्चन मैं आपको दिखाऊँगा जहाँ फिक्स्ड कॉस्ट को भी पर यूनिट दिखा रखा है, फिक्स्ड कॉस्ट भी पर यूनिट दिखा रखा है, वो अब क्वेश्चन वाला कुछ भी बना दे अलग बात है, but in practical life fixed cost कभी पर यूनिट नहीं होती। Is it clear? तो ये आ गया वैल्यू। अब ये हमारा क्या आ गया भाई?
प्रॉफिट और लॉस।
प्रॉफिट या फिर लॉस आ गया, और ये भी यहाँ आएगा। हाँ जी, प्लीज टेल मी क्लियर और not clear.
Yes.
Statement याद रहेगी वाली?
हाँ सर।
सबसे पहले अच्छा लिख भी लेते हैं एक ना फॉर्मूला में थोड़ा फिगर बना लेते हैं। मान लो ये आपकी दस रुपये है, ये आपका तीन रुपये है, कितना बचा?
हाँ।
सात रुपये। ये आपका मान लो पाँच रुपये है, अब कितना बचा? दो रुपये। ठीक है, ऐसे लिख लिया हमने। दस रुपये की सेल, तीन रुपये का variable cost, seven rupees contribution, पाँच रुपये फिक्स कॉस्ट, दो रुपये का प्रॉफिट या लॉस। मेरा क्वेश्चन फर्स्ट फॉर्मूला लिखने जा रहे हैं। अब फॉर्मूला बोल दूँगा मैं इसको, कोई दिक्कत नहीं, आप भी बोल सकते हो फॉर्मूला, ठीक है, लेकिन फॉर्मूला लिख रहे हो, रट नहीं रहे हो। पहला फॉर्मूला मेरा क्वेश्चन ये है कि अगर हमें कंट्रीब्यूशन निकालना पड़े तो क्या आप फॉर्मूला यूज कर सकते हैं?
हाँ।
क्या पेपर में ऐसा क्वेश्चन आता है कि कैलकुलेट कंट्रीब्यूशन? हाँ बिल्कुल आता है, बिल्कुल आता है। तो कंट्रीब्यूशन का पहला फॉर्मूला लिखो, sales minus
variable
variable cost. ठीक है, इस एग्जाम्पल में कितना बनेगा?
Ten minus
टेन माइनस थ्री यानी कि सेवन। तो मैं साथ में ना यहाँ लिख देता हूँ ten minus three that is rupees seven. चलो कंट्रीब्यूशन का एक फॉर्मूला और लिखते हैं, फिक्स्ड कॉस्ट प्लस
प्रॉफिट।
प्रॉफिट। अच्छा इस क्वेश्चन में फिक्स्ड कॉस्ट कितनी है?
पाँच।
पाँच रुपये फिक्स कॉस्ट है और प्रॉफिट कितना है?
दो।
दो रुपये। तो क्या फिक्स कॉस्ट और प्लस प्रॉफिट भी साथ आ रहा है?
हाँ।
Five plus two rupees seven, तो ये भी कंट्रीब्यूशन है। हाँ जी, कितने फॉर्मूले बन गए हमारे पास? दो। अब मुझे एक बात बताओ, अगर मान लो एक छोटा सा क्वेश्चन मैं एक्स्ट्रा लिख रहा हूं, दस रुपये सेल है, तीन रुपये वेरिएबल कॉस्ट है, सात आ गया। हम्म, और मान लो ये नौ रुपये है, या ये मान लो, अ, दस रुपये है, दस रुपये, तो व्हाट इज द लॉस?
हाँ। तीन।
तीन। व्हाट इज द लॉस? तीन। कंट्रीब्यूशन आपका सेवन है, सेल माइनस वेरिएबल कॉस्ट। क्या टेन माइनस थ्री भी सेवन आ रहा है?
हाँ।
यानी कि फिक्स्ड कॉस्ट के साथ प्रॉफिट है तो प्लस करना है और लॉस है तो माइनस करना है, वो भी कंट्रीब्यूशन बनेगा।
माइनस।
तो इसका बन गया fixed cost minus loss, fixed cost minus loss that is ten minus three that is rupees seven. ये हमारे हो गए जी कंट्रीब्यूशन के तीन फॉर्मूलाज। बोलो <clears throat> तीन ही है और आएंगे, बहुत सारे आएंगे जी, अभी बहुत सारे फॉर्मूलाज आएंगे, लेकिन अभी हमने तीन किए हैं कंट्रीब्यूशन के, तीन फॉर्मूले किए हैं। कौन कौन से एक बार याद करवा दो। Sale minus variable cost, fix cost plus profit और fix cost minus loss. So guys tell me first, first point is clear और नॉट क्लियर? तो गाइस आज हमारी इंट्रोडक्टरी क्लास थी और आज की क्लास को मैं यहीं तक रखूंगा। आज की क्लास में हमने थोड़ा सिलेबस भी डिस्कस किया, स्टडी मटेरियल खोल के देखा कि उसमें क्या-क्या चैप्टर्स हैं, और इसके साथ साथ हमने पहला चैप्टर स्टार्ट कर लिया है marginal costing, जो कि तीस नंबर का आता है, मतलब इंक्लूडिंग ट्रांसफर प्राइसिंग मिलाकर तीस नंबर का आता है। तो आपने अपने सिलेबस को मेरे साथ पहले चैप्टर यानी कि marginal costing के साथ ही शुरू करना है और जैसे जैसे मैं करवाता जाऊंगा वैसे वैसे आपने करते रहना है, ठीक है ना। आज की क्लास के लिए कोई होमवर्क नहीं है, बस आपके होमवर्क यही है कि आज की क्लास को आप रिवाइज कर लेना, ठीक है। मेरा व्हाट्सएप नंबर लिख लो, जो मेरा पर्सनल नंबर है, मैं आपको व्हाट्सएप नंबर दे रहा हूँ, आपको कोई भी डाउट आए आप इस पर मैसेज कर सकते हो मुझे, nine eight nine one four six three one six zero, इसके ऊपर आप मैसेज कर देना। सारे होमवर्क, सारी क्वेरीज आपने इसी पे भेजनी है। हाँ, आपकी वीडियो नहीं चल रही है, कोई टेक्निकल इशू आ रहा है, तो फिर वो आप ऑफिस के दूसरे नंबर पे मैसेज कर सकते हैं। टेक्निकल इशू मैं सॉल्व नहीं करूंगा, लेकिन हाँ सब्जेक्ट से रिलेटेड जो भी डाउट्स होंगे आपके, जो भी क्वेश्चन होंगे वो मैं करूंगा आपके सॉल्व। बस आप वन बाय वन क्लासेस को ऐसे पढ़ते जाइए और सिलेबस धीरे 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 अपने आप ही आपके साथ साथ कवर होता जाएगा, ठीक है। तो चलिए गाइस आज के लिए इतना ही करेंगे। Balance we will do next time. Till then bye bye, bye bye.